जो किसी पर फिदा नहीं होता दिल को थामा उनका दामन थाम के मौजूद है एहसासों में तेरी आर्जू मेरी आखों में मैं नई जनरेशन का नुमाइंदा हूँ मैं नई जनरेशन को रिपरेजेंट करता हूँ मैंने बहुत महनत किये और महनत कर रहा हूँ हम लोग सब जो जितने फनकार हैं आर्टिस्ट हैं मुजिशन्स हैं जगजी जी को जगजी अंकल अंकल कहते हैं चार पांच साल जो है मैं जगजी जी के पास अंकल के पास जाता रहा मैंने बहुत उनको सुना मैं बहुत मैंने उनकी सौबत की और अंकल ने हमश्या मुझे एक बात सिखाई और उन्होंने कहा कि बाटा तुम्हारी बहुत अच्छी अवाज है तुम्हारे में बहुत तालन्ट है तो तुम्हारा गला बहुत घूमता है बस एक तुम चाहे अपनी घजल गाओ, मेरी घजल गाओ, मेंदी साब की घजल गाओ, किसी की भी घजल गाओ एक अपना अंदास क्रियेट करो और उसको अपने अंदास में गाओ तुम को देखा तो ये ख्याल आया लोगों ने मेरी बहुत होसलावजाई किया है, यानि हर कॉंसर्ट जो मेरा हुआ है, वो साड़े तीन घंटा, चार घंटा, साड़े चार घंटा, लोगों ने बैठ के सुना है, कि लोग चाहते हैं, कि कुछ नया उनको कुछ सुनने को मिले, नए सिंगर, नई आवाज, नए अंदास, दिवोंट, दिया वीटिंग, वो तरस रहे हैं, वो प्यासे हैं, हाँ, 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 हाँ जित दे कुट दे कुट दे कुट दे कुट